तो hello friends, welcome to tour guide. दोस्तों, पिछले साल मैं बहुत रेगुलर था क्योंकि मेरा एक प्रोजेक्ट चल रहा था, तो अभी वो प्रोजेक्ट ख़त्म हो गया। तो अभी से अभी से इस चैनल में हर वीक आपको एक एक वीडियो मिलेगा और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगा टूर रिलेटेड। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल के साथ जुड़े रहे। दोस्तों आज इस video में जिस प्लेस के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है digha sea beach। मतलब digha sea beach का जो tour plan है ना, वो आज इस video में हम लोग discus करने वाले हैं। तो आज के इस video में क्या क्या है पहले वो मेनू जान लेते हैं। दोस्तों आज के video का मेनू है कैसे जाए, कहाँ स्टे कर सकते हैं, क्या क्या देखना है वहाँ जाके और कितने दिन का प्रोग्राम होगा और सबसे ज़रूरी बात budget कितना होगा। तो फ्रेंड्स बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिलने वाले हैं इस video में, तो प्लीज़ जो जो नए दोस्तों वो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दो और video को लाइक कर दो। तो फ्रेंड्स let's start. दोस्तों दीघा आने के लिए जो ट्रांसपोर्ट का ऑप्शन है वो बहुत सारे हैं, सब कुछ ही है। तो फ्रेंड्स दीघा आप बाय बस से आ सकते हो, बाय कार आ सकते हो, बाय ट्रेन आ सकते हो, ठीक है। ये सब कुछ अवेलेबल है दीघा पर। हावड़ा जंक्शन से दीघा स्टेशन तक बहुत सारे ट्रेन चलते हैं और india की कलकत्ता से बहुत सारे बस अवेलेबल है और आप प्राइवेटली कोई कार बुक करके भी आ सकते हो। तो ट्रांसपोर्ट के लिए कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। यहाँ का ट्रांसपोर्ट जो सिस्टम है वो बहुत ही बढ़िया है। मतलब बस, ट्रेन, कार और यहाँ का जो लोकल साइट सीन करने के लिए जो ट्रांसपोर्ट का लोकल छोटा जो छोटा कार है ना, वो सब कुछ यहाँ अवेलेबल है। दोस्तों आप दीघा तो पहुँच गए, अभी आपको रहने का जो जगह है मतलब होटल ढूंढना पड़ेगा। तो होटल दीघा में बहुत सारे अवेलेबल है, बहुत सारे अच्छे होटल अवेलेबल हैं। आप ऑनलाइन साइट से होटल बुक कर लीजिए। यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है, आप कहाँ होटल लेना होगा आपको। दोस्तों आप लोग दीघा है मतलब आप समुंदर में ज़रूर स्नान करने वाले हैं। तो अगर आप लोग समुंदर में स्नान करने वाले हैं तो आप न्यू digha sea beach के आसपास होटल ले लीजिए, क्योंकि ये समुंदर से बहुत नज़दीक है। अगर आप ओल्ड दीघा पर आ, होटल लेते हो तो आपको स्नान करने के बाद होटल जाना ये दिक्कत की बात हो जाएगा। तो आप न्यू दीघा के आसपास, न्यू digha sea beach के आसपास होटल ले लीजिए। ये आप ऑनलाइन साइट से होटल बुक कर सकते हो या वहाँ पर जाके होटल ढूंढ सकते हो। फ्रेंड्स दीघा में देखने के लिए बहुत कुछ है, सी के अलावा बहुत कुछ है, ठीक है। तो अगर आप लोग दोपहर तक दीघा आ सकते हो और दीघा आ गए दोपहर तक, तब दोपहर में लंच कीजिए और लंच के बाद आप दोनों जाएगा उसी उसी दिन दोनों जाएगा आप विजिट कर लीजिए। एक है दीघा साइंस सेंटर और दूसरी है अमरावती पार्क।
दोस्तों, दीघा साइंस सेंटर में बहुत कुछ है देखने के लिए। सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ टिकट है। आप यह टिकट लेके साइंस सेंटर के अंदर जाइए और यहाँ पर एक दो घंटा आराम से आपको बीत जाएगा। बहुत कुछ है देखने के लिए। तो ज़रूर आप दीघा अगर आप आते हो तो साइंस सेंटर ज़रूर विजिट करें। और उसके बाद आप वहाँ से स्मॉल कार है, टोटो या ऑटो, इससे आप अमरावती पार्क चले जाइए। वहाँ पर टेन रुपीज़ टिकट है पर हेड। आप Amaravati park well decorated park, आपका जो टू आवर्स, एक से दो घंटा आप कहाँ से बीत जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। बहुत ही वेल डेकोरेटेड पार्क है। और यहाँ पर बोटिंग आप कर सकते हो, यहाँ पर रोपवे की मज़ा भी ले सकते हो। रोपवे और बोटिंग का अलग अलग चार्ज है, वो टाइम के हिसाब से होता है। लगभग आपको सौ रुपये में हो जाएगा ये। तो इसके बाद शाम को, शाम को आप क्या करेंगे, शाम को आप Digha sea बीच पर, न्यू दीघा या ओल्ड दीघा, मैं तो कहूँगा आप ओल्ड Digha sea बीच पर चले जाइए, वहाँ पर एक दो घंटा टाइम बिताइए, उसके बाद होटल में जाकर डिनर करके रेस्ट लीजिए। अगली सुबह, अगली सुबह ब्रेकफास्ट करके आप mohona के लिए निकल जाइए, मतलब दीघा mohona पर जाइए, वहाँ पर बहुत बड़ा फिश मार्केट है, वो वहाँ पर आप विजिट करें। और mohona में जो आ, सी बीच है, mohona जो बीच है ना, वहाँ पर समुंदर का बहुत अच्छा व्यू मिलता है और बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं वहाँ पर। आप वहाँ पर टाइम बिताइए, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा जगह है। इसके बाद आप वहाँ से तालसारी सी बीच जाइए, वहाँ पर रेड कांकड़ा मिलता है, मतलब लाल कांकड़ा मिलता है वहाँ पर। और उसके बाद आप गवर्नमेंट, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का जो काजू बागान है, जो काजू बागान, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का काजू बागान, वहाँ पर काजू बागान पर विजिट करें। और उसके बाद आप दो मंदिर है, चंदनेश्वर मंदिर और कल्याणेश्वरी मंदिर, ये दो मंदिर विजिट कर सकते हो। ये बहुत कुछ जगह है, बहुत चार पांच जगह है, आप वहाँ पर देख के आपका होटल वापस आ जाइए और ग्यारह साढ़े ग्यारह तक आप वापस आ सकते हो। ये जो पाँच या छः जगह आप घूमने जाइए, यहाँ पर पर हेड आपको डेढ़ सौ से दो सौ रुपीज़, मतलब वन फिफ्टी से टू हंड्रेड रुपीज़ तक आपका जो कार रेंट है वो आएगा। इसी में आप सब कुछ, सब जगह आप विजिट कर सकते हो। उसके बाद आप दीघा समुंदर में स्नान कीजिए, एक से दो घंटा आप समुंदर में एंजॉय करिए। उसके बाद लंच करके थोड़ा रेस्ट ले लीजिए। अगर आप चाहो तो उसी दिन वापस आ सकते हो, अगर आप रहना चाहते हो तो वहाँ पर वो नाइट स्टे करके अगले सुबह आप निकल जाओ वहाँ से अपने घर के लिए। दोस्तों यहाँ का जो, जो टोटल प्रोग्राम है ना, ये आपका दीघा में टू नाइट स्टे करना होगा। तो बहुत अच्छे तरीके से आप ये सब कुछ कंफर्टेबली आप रिलैक्स करके देख सकते हो, मज़ा ले सकते हो। इसके बाद आपको आता है आप कहाँ खाना खा सकते हो। दोस्तों old Digha and new Digha दोनों जगह में बहुत सारे अच्छे अच्छे होटल रेस्टोरेंट है, कोई भी अच्छे रेस्टोरेंट पे जाके आप खाना खा सकते हो। दोस्तों आप लास्ट में आते हैं budget कितना होगा।
दोस्तों बहुत दोस्तों बहुत ज़्यादा budget नहीं है दीघा में घूमने के लिए, बहुत ही थोड़ा चीप budget में ही आपको एक अच्छा टूर पैकेज मिल जाएगा टू डेज़ का, मतलब टू डेज़ टू नाइट का। तो टू डेज़ टू नाइट या थ्री डेज़ टू नाइट इसका प्रोग्राम मिल जाएगा। तो आप दीघा घूम के आइए। और अगर कुछ इन्फॉर्मेशन मिले इस video में, अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाइए। तो मिलते हैं अगले video में, अगले हफ्ते अगले कोई video में। और आप ज़रूर कमेंट करें आप कौन सी जगह जाना चाहते हो इस समर में, और उसके बारे में अगर आपको कुछ क्वेश्चन है, कुछ जानना है, टूर रिलेटेड कुछ भी जानना है, उस जगह के बारे में कुछ जानना है, तो ज़रूर कमेंट करें। मैं एज सुन एज पॉसिबल आपको वो वीडियो आपको बना दूंगा। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.